स्वागत है दोस्तों आप सभी को Techie Raj YouTube Channel पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy J2 Core या फिर किसी भी सैमसंग मोबाइल में यदि आपका नेटवर्क का प्रॉब्लम आ रहा है, नेटवर्क आपका काम नहीं कर रहा है, नेटवर्क शो नहीं होता है या फिर नेटवर्क से रिलेटेड आपका जितना भी प्रॉब्लम है उसे आप कैसे फिक्स कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड बताऊंगा। तो वीडियो के साथ बने रहिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को भी दबा दीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पे यदि आप ऑनलाइन पैसे कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन लिंक चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे क्या होता है कि हमें बहुत बार क्या होता है कि हमें अपना सैमसंग मोबाइल पे नेटवर्क शो नहीं होता है, नेटवर्क सही से काम नहीं करता है, वोल्टी सपोर्ट नहीं करता है और हम जब कॉल करते हैं तब कॉल कनेक्ट सही से नहीं हो पाता है। तो यहाँ पे नेटवर्क से रिलेटेड बहुत सारा प्रॉब्लम्स जो है हमें अपने सैमसंग मोबाइल में देखने के लिए मिलता है। तो दोस्तों इसे सोल्व करने के लिए मैं आपको यहाँ पे कम से कम तीन चार सॉल्यूशन बताऊंगा जिसके मदद से आप अपना प्रॉब्लम को डेफिनेटली सॉल्व कर सकते हैं। देखिए दोस्तों सबसे पहले तो आपको जाना है अपने मोबाइल का सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे चले जाइएगा और उसके बाद में आपको सबसे पहले कनेक्शन का ऑप्शन मिलेगा, कनेक्शन के ऊपर क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे आपको सिम कार्ड मैनेजर मिलेगा, उसके ऊपर क्लिक कीजिएगा। और यहाँ पे यदि आपका डुअल सिम है तो जो भी सिम में आपको प्रॉब्लम आ रहा है वो सिम के ऊपर आप सिंपली क्लिक कर लीजिएगा। अभी क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको नेटवर्क मोड का ऑप्शन दिखाई देगा, ये नेटवर्क मोड के ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको काफ़ी सारा ऑप्शन दिखाई दे रहा है जैसे कि आप देख सकते हो L T E, three G, two G, auto connect, three G, two G auto connect, three G, two G, L T E only. तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है L T E, three G, two G auto connect, ठीक है। तो ये आपको कनेक्ट कर के रखना है। यदि आप three G two G connect करके रखते हो तो आपका मोबाइल यदि वोल्टी ई है तो क्या होता है कि आपका यहाँ पे नेटवर्क सही से काम नहीं करेगा। तो आपको यहाँ पे L T E, three G, two G auto connect select करना है। उसके बाद में सिंपली आप वापस चले जाइए और वापस बैक जाने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, और एक बार आपको वापस चले जाना है और यहाँ पे आपको जाना है दोस्तों मोबाइल नेटवर्क पे। मोबाइल नेटवर्क पे जाने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं सिम वन सिम टू, तो यहाँ से भी आप जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको वोल्टी ई जो है ये आपको एनेबल रखना है, वोल्टी ई आपको एनेबल रखना ही रखना है, ठीक है। और उसके बाद में सिंपली दोस्तों आपको फिर से, अ, कनेक्शन पे जाना है और कनेक्शन पे जाने के बाद आपको दोबारा से मोबाइल नेटवर्क पे आना है और यहाँ पे दोस्तों आपको नेटवर्क ऑपरेटर्स दिखाई दे रहा है, सिंपली यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिया जाता है आपका नेटवर्क यूज़ करने के लिए, ठीक है। एक हो गया ऑटोमेटिकली और दूसरा हो गया मैनुअली। अभी यहाँ पे दोस्तों आपको, अ, जो प्रीफरेबल है वो जो है आपका यहाँ पे ऑटोमेटिकली है, तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली सेलेक्ट कीजिएगा और सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद में कुछ देर बाद जो है आपका नेटवर्क चला जाएगा और दोबारा से आ जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद में आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए। यदि आपका ऑलरेडी ऑटोमेटिकली है तो आप मैनुअली सेलेक्ट कीजिएगा। मैनुअली सेलेक्ट करने के बाद में आपका मोबाइल जितना भी नज़दीकी आपका टावर है वो यहाँ पे डिटेक्ट कर लेगा, आपका जो भी नेटवर्क है वो शो करेगा तो मैनुअली वो सिलेक्ट करके आप जो है अपना नेटवर्क को सेटअप कर सकते हैं, लेकिन वो ज़्यादा देर तक नहीं चलता है, ठीक है, क्योंकि जहाँ तक ऑटोमेटिकली सेलेक्ट नहीं होगा तो वो मैनुअली ज़्यादा तक सही से नहीं रहता, लेकिन कुछ देर के लिए आप अपने होम नेटवर्क में वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये आप यहाँ से आपके हिसाब से कर सकते हैं। अभी हम बैक चले जाते हैं दोस्तों। ये दो करने के बाद में दोस्तों आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व होना चाहिए। बाई चांस यदि नहीं होता है तो दोस्तों मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि एक बार आप जो है अपना मोबाइल का नेटवर्क में जाके सिम कार्ड में चले जाइए और सिम कार्ड को एक बार आप बंद कर दीजिएगा, ठीक है। आपका सिम कार्ड को एक बार आप यहाँ पे बंद कर दीजिए। तो ये बंद करने के बाद में मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ कीजिएगा और आपका सिम जो है, सिम का होल्डर जो है कनेक्टर, वो उससे आप इजेक्ट करके सिम कार्ड को एक बार निकालिए और दोबारा घुसा के आप यहीं पे आके दोबारा आप यहीं पे आके सिम को एनेबल कीजिएगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए, ठीक है। ये तीन सॉल्यूशन करने के बाद में डेफिनेटली आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए। बाय एनी चांस दोस्तों यदि आपको फिर भी नेटवर्क से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रहा है आपके मोबाइल में, तो सिंपली आप अपने मोबाइल का सेटिंग्स पे चले जाइए और यहाँ पे दोस्तों देखिए लास्ट एक ऑप्शन बचा है जो कि यहाँ पे आपको मिलेगा। यहाँ पे लास्ट एक ऑप्शन बचा है जो कि यहाँ पे हमें सॉफ्टवेयर अपडेट करने का ऑप्शन दिया गया है। सॉफ्टवेयर अपडेट पे चले जाइए और सॉफ्टवेयर अपडेट पे चले जाने के बाद में डाउनलोड एंड इंस्टॉल या फिर लास्ट अपडेट, यहाँ पे डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे आपका जो है सॉफ्टवेयर अपडेट चेक होगा, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है कि हमारे अपने हैंडसेट पर क्या होता है कि हमें प्रॉब्लम्स निकल जाता है, तो इसलिए कंपनी जो है नेटवर्क से रिलेटेड काफ़ी कुछ नया लाता है, काफ़ी कुछ नया फीचर लाता है ताकि हमारा नेटवर्क सही से काम कर पाए। तो इसीलिए यदि आपका सिस्टम आपको अपडेट मांगता है तो आपको यहाँ पे अपडेट कर लेना है, क्योंकि मेरा यहाँ पे ऑलरेडी अपडेटेड है तो मुझे अपडेटेड करने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यह आप कर सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पे देखिए दोस्तों लास्ट एक बचता है, ये सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद में तो डेफिनेटली आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अभी लास्ट एक ऑप्शन है दोस्तों, यदि आप अपना मोबाइल को रीसेट करना चाहते हो, रीसेट अकाउंट बैकअप कर लीजिएगा और उसके बाद में बैकअप एंड रिस्टोर पे चले जाके यहाँ पे डाटा वगैरह रिस्टोर कर सकते हैं। ये करने के बाद में आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, लेकिन ये लास्ट ऑप्शन है, ठीक है। अभी दोस्तों ये सारा कुछ करने के बाद में भी प्रॉब्लम आपको फिर भी शो होता है तो आपको मैं लास्टली सजेस्ट करना चाहूँगा कि आप अपने नेटवर्क ऑपरेटर से बात कीजिएगा। कभी-कभी क्या होता है कि उनकी तरफ से सर्वर डाउन होता है या फिर उनके तरफ से ही कोई टेक्निकल इश्यू होता है, उसी वजह से आपको प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। ये लास्ट सोल्यूशन है, आपको ये लास्ट में करना है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आपका हार्डवेयर में कुछ प्रॉब्लम होता है, सिम का स्लॉट वगैरह में कुछ प्रॉब्लम होता है, उस वजह से भी आपको प्रॉब्लम हो सकता है। वो केस में तो आपको टेक्नीशियन को विजिट करके आपको मोबाइल दिखाना होगा, ठीक है। तो ये था दोस्तों कंप्लीटली सॉल्यूशन। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.